Hello friends, welcome back to my channel, this is Subhashish. जैसे मैंने आप लोगों को प्रॉमिस किया था प्लेजिंग के ऊपर वीडियो बनाऊंगा, किस तरीके से आप अपने होल्डिंग्स हो गया ETF के ऊपर मार्जिन लेके ट्रेड कर सकते हो, आपका प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ा सकते हो, कवर्ड कॉल कर सकते हो। बहुत सारे पॉइंट मैं बताने वाला हूँ, रूल्स क्या है, किस तरीके से आप कर सकते हो। तो वीडियो के अंत तक देखिए, बहुत सारे पॉइंट आपको पता चलेंगे। तो मैंने दो स्टॉक खरीदा था, एक है PVR और एक रिलायंस। यहाँ पे अगर देखेंगे 504 क्वान्टिटी है, 328। ये ऐसे ऑड फिगर में क्यों खरीदा हूँ मैं आपको बताऊँगा, जिसका लगभग मैंने को 7-7 लाख के आसपास कुछ लगा। इसका मतलब मैंने 7 लाख देके होल्डिंग में रखा है इनको। तो मेरा व्यू क्या है, मेरा व्यू ये है ये आज नहीं तो कल ऊपर जाएगा, मैं लॉन्ग टर्म होल्डिंग में रखा हूँ। लेकिन कभी कभी क्या होता है, चांसेस है मार्केट नीचे आ सकता है, या फिर मुझे इंट्राडे ट्रेड करने के लिए कुछ मार्जिन चाहिए, या फिर मुझे लग रहा है मार्केट नीचे आ रहा है तो कुछ कॉल में अगर शॉर्ट करूंगा तो मुझे रेंटल इनकम मिल सकता है, उसको कवर्ड कॉल बोला जाता है। मैं एक काम करूंगा, मैं ये दो स्टॉक के ऊपर आने वाले टाइम में आपको कवर्ड कॉल कैसे किया जाता है मैं आपको बताऊंगा। 10,000 प्लस लाइक आता है तो वो वीडियो मैं फिर पब्लिश करूंगा। अभी अगर हम लोग देखें, क्योंकि वो थोड़ा टाइम टेकिंग प्रोसेस है, अभी अगर हम लोग देखेंगे PVR और रिलायंस अगर हम लोग देखेंगे, यहाँ पे मेरा होल्डिंग में आ चुका है। और एक पॉइंट आप लोगों को ध्यान में रखना पड़ेगा हमेशा, कभी भी आप अगर स्टॉक खरीदते हो तो आज के डेट पे इसका सेटलमेंट साइकिल एटलीस्ट 1 या 2 दिन लगता है। 2 दिन के बाद ही फिर आप इसको प्लेजिंग के लिए डाल सकते हो, अभी से नहीं। तो मैंने इसको खरीदा था 2 दिन पहले, अभी ये मेरे अकाउंट में आ चुका है। अगर ये अकाउंट में नहीं आया होता तो यहाँ पे T+1 या 2 ऐसा कुछ लिखा रहता तो आपको समझ में आ जाएगा, तब तक कि आपका डिमांड अकाउंट में आया नहीं। ऐसे T+1 करके एक सिंबल रहता है वहाँ पे, अगर यहाँ पे कोई सिंबल नहीं है तो ये मेरे डिमांड अकाउंट में आ चुका है। और कुछ पॉइंट मैं आपको बताऊंगा, ये वाला लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप जाकर पढ़ सकते हो प्लेजिंग कैसे काम करता है, इसके पीछे का रूल क्या है। फर्स्ट थिंग, आप अपने जो भी होल्डिंग्स के ऊपर रखे हुए हो उसके ऊपर कुछ हेयर कट कटने के बाद आपको मिल जाएगा कोलेटरल मार्जिन, ETF के ऊपर हो गया या शेयर के ऊपर हो गया। और एक पॉइंट यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट बहुत ध्यान रखना, आप अगर ओवरनाइट पोजीशन लेते हो FNO का तो 50% मार्जिन आपका हाथ में होना चाहिए और 50% मार्जिन कोलेटरल मार्जिन यूज कर सकते हो। अगर लेट से कोई पोजीशन लेने के लिए यहाँ पे एग्जाम्पल भी है, आप लोग उसको जाके देख सकते हो। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, zerodha यहाँ पे चार्ज लेता है 30 रुपीज प्लस GST आप अगर pledge करते हो कोई भी शेयर, ये पॉइंट ध्यान में रखना। और हाँ, फायर्स अकाउंट जिन लोगों के पास नहीं है वहाँ पे I think जून के अंदर अगर आप लोग खोलोगे तो वहाँ पे फ्री है, प्लेजिंग तो फ्री ही है और एनुअल मेंटेनेंस भी फ्री हो जाएगा। अभी अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पे 30 रुपीज लगेगा। अगर यहाँ पे हम लोग क्लिक करेंगे कौन सा शेयर कितना प्लेजिंग हेयर कट होता है, इसको इन डिटेल्स में मैं बताऊंगा। अगर इसको मैं क्लिक करता हूँ तो एक और एक साइट खुल जाएगा, इसके अंदर मुझे दिखेगा कौन से स्टॉक कितने हेयर कट में मुझे मिलेगा। अगर अभी हम लोग अगर देखेंगे पीवीआर अगर हम लोग देखेंगे पीवीआर 43% कट हो जाएगा। इसका मतलब अगर आपका इन्वेस्टमेंट 1 लाख का है, आपको 43% ब्लॉक होगा, 63 या 64,000 के आसपास आपको रिलीज हो जाएगा। मतलब 43 छोड़ने के बाद आपको रिलीज हो जाएगा। और ये स्टॉक वेरी करता है स्टॉक टू स्टॉक। मैंने जानबूझ के पीवीआर और रिलायंस लिया है, इसके लिए आप लोगों को एग्जाम्पल समझ में आए। अगर हम लोग रिलायंस देखेंगे, let's go to Reliance, LIANCE, okay, Reliance अगर देखेंगे 17%। इसका मतलब अगर आप 1 लाख इन्वेस्ट किए हो, 17,000 ब्लॉक हो जाएगा, रेस्ट मार्जिन आप लोगों को मिल जाएगा ट्रेड करने के लिए। आप इंट्राडे कर सकते हो या फिर ऑप्शन सेल कर सकते हो। अभी चलिए हम लोग देख लेते हैं प्लेजिंग होता कैसे है। ये मेरा होल्डिंग में है अभी। अगर मैं इसको एनालिटिक्स में जाऊँ, इसका मतलब कंसोल में आ गया हम लोग बैकएंड में, तो 1,20,000 अभी हो चुका है, क्योंकि कुछ स्टॉक अभी पहले हम लोग दो स्टॉक मैंने और परचेस किया है पीवीआर के ऊपर। पीवीआर अगर हम लोग देखेंगे, यहाँ पे पहले से मैंने मार्जिन ब्लॉक करके रखा है, pledge करके रखा है 3110। अगर ये लॉक सिंबल होके इस तरीके का सिंबल आपको दिख रहा है, इसका मतलब ये आपका प्लेज्ड में है। कितना क्वांटिटी pledge में, 310 क्वांटिटी pledge में है। और यहाँ पे कितना क्वांटिटी, 814। इसका मतलब मेरे पास अभी भी कुछ क्वांटिटी है pledge करने के लिए। यहाँ पे अगर देख रहे होंगे न्यूरेका, यहाँ पे कुछ pledge नहीं है, क्योंकि ये स्टॉक को आप pledge नहीं कर सकते। अगर इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ जितने लोग होल्डिंग में रखे हैं, पहले ये यहाँ पे जाके चेक कीजिए वेदर आप उसको pledge कर सकते हो या नहीं कर सकते हो। अगर मैं यहाँ पे सर्च करूंगा तो न्यूरेका नहीं आएगा, तो इसको हम लोग प्लेजिंग का बेनिफिट नहीं ले सकते। आप बस स्टॉक एप्रिसिएशन का बेनिफिट ले सकते हो, जितना मार्केट ऊपर जाएगा उतना आपको बेनिफिट होगा। अगर यहाँ पे हम लोग देखेंगे पीवीआर के अंदर, let's go to, यहाँ पे थे, हाँ कहाँ गया, हाँ पीवीआर अगर हम लोग देखेंगे pledge for margin, correct. Pledge for margin करने के बाद यहाँ पे दिख रहा है 43% का हेयर कट होगा, आपको पता चल गया कितना आपका हेयर कट होगा। अभी अगर यहाँ पे देखेंगे टोटल अवेलेबल क्वांटिटी क्या है, 504 अवेलेबल क्वांटिटी है। और ये सारी चीज़ें थोड़ा सा पढ़ लीजिए। और यहाँ पे लिखा है first stock pledge before 4 PM, ये आपका मार्जिन अवेलेबल होगा, 1-2 दिन के बाद अवेलेबल होगा। ये पॉइंट थोड़ा ध्यान में रखना। और अभी अगर मैं यहाँ पे करूंगा, मेरे पास कितना है 504, आपको पता चला अगर 504 में अभी pledge करता हूँ, मुझे कोलेटरल मार्जिन कितना मिलेगा, 3,95,000। स्टॉक का वैल्यू कितना है, 7 लाख। इसका मतलब मेरा 7 लाख वैल्यू के ऊपर मुझे 4 लाख कोलेटरल मिल रहा है। और एक पॉइंट, स्टॉक जितना ऊपर चलता जाएगा मुझे स्टॉक वैल्यू के ऊपर एप्रिसिएशन मिलता जाएगा 110%। ये मुझे एक एक्स्ट्रा मार्जिन मिल गया, जिसके अंदर अगर लेट से मैं बस पोर्टफोलियो होल्ड कर रहा हूँ लॉन्ग टर्म के लिए, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा जितने लोग लार्ज कैप के अंदर इन्वेस्ट करते हैं उन लोग 110% कोलेटरल अगर लेंगे तो ये सारे जो कोलेटरल मार्जिन, आपको अगर ट्रेडिंग नहीं पता, दूसरा चीज़ें आप कुछ करना नहीं चाहते, इधर आप इंडेक्स के ऊपर उसको हेज कर सकते हैं, इन the sense index का कॉल शॉर्ट कर सकते हैं या फिर सेम स्पेसिफिक स्टॉक का आप कॉल शॉर्ट करके रख सकते हैं। मार्केट अगर 5-10% ऊपर जाता है आपको स्टॉक का एप्रिसिएशन का वैल्यू मिलेगा, अगर वो नहीं जाता है तो आपको रेंटल इनकम मिलता जाएगा, आपको प्रीमियम मिलता जाएगा। इसके ऊपर मैं इन डिटेल्स में वीडियो बनाऊंगा, don't worry. अभी अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पे 4 लाख के आसपास मिलने वाला है, तो मैं क्या करूँगा, इसको सबमिट डाल दूंगा, ये सबमिट के लिए चला गया। इसके बाद मुझे एक और एक मेल आएगा, मैं काम करूंगा इसको पॉज करने के बाद मैं वो वाला वीडियो भी कंटिन्यू करूंगा। अभी हम लोग रिलायंस के ऊपर चले जाते हैं। रिलायंस अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे, let's go to Reliance, PVR हो गया रिलायंस। रिलायंस के अंदर 500 है और मेरे पास pledge 172 है। इसका मतलब मैंने पहले कुछ स्टॉक खरीदे थे, अभी ये लेटेस्ट स्टॉक आए हैं। तो अभी अगर हम लोग इसको pledge करेंगे, यहाँ पे कितना क्वांटिटी अवेलेबल है, 328। 328 अगर मैं यहाँ पे डालता हूँ तो मुझे कितना मार्जिन मिल रहा है, वहाँ पे 4 लाख मिल रहा था, वहाँ पे 580। इसका मतलब ये वेरी करता है stock to stock. Stock value almost same है दोनों का, वो भी 7 लाख के आसपास था, ये भी 7 लाख के आसपास है, लेकिन यहाँ पे क्योंकि हेयर कट कम लग रहा है तो मैं इसको क्या करूंगा, let's go to 328 हो गया, मैं इसको सबमिट कर दिया। I hope ये पॉइंट आपको समझ में आ गया। इसके बाद का प्रोसीजर, वीडियो थोड़ा पॉज करना पड़ेगा क्योंकि मेल मुझे आएगा, कितने टाइम में मेल आता है मैं ये भी बताऊंगा आप लोगों को, don't worry. अभी फाइनली हम लोगों को मेल आ चुका है वेरिफिकेशन के लिए। जैसे मैंने आप लोगों को बताया था, पहले आप लोग बैक ऑफिस से जाके pledge करोगे, ये सभी ब्रोकर हाउस का सिस्टम है, आप बैक ऑफिस जाओगे pledge करोगे। यहाँ पे हम लोगों ने pledge किया था 500 क्वांटिटी, 328 क्वांटिटी। इसको वेरिफिकेशन CDSL की तरफ से आप लोगों को एक मतलब मेल आ सकता है, जो आपका जहाँ पे आपका डिपॉजिटरी होगा, डिमांड अकाउंट होगा, वहाँ से आपको आएगा। और इसको अगर हम लोग क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको इधर पैन कार्ड या फिर डिमांड अकाउंट नंबर पूछेगा। मुझे मेरा पैन कार्ड नंबर याद है तो पैन कार्ड नंबर, एक काम करता हूँ मैं इसको हाइड करके पैन कार्ड नंबर डालता हूँ। आप लोग पैन कार्ड या फिर डिमांड अकाउंट यहाँ पे आप डालने के बाद अगर आप सबमिट क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे बताएगा 328 क्वांटिटी, 504 क्वांटिटी, ये आप लोग अभी pledge के लिए डालने वाले हो। तो इसको हम लोग क्लिक करेंगे, सिलेक्ट कर लिए, येस हम लोग ये चाहते हैं कंफर्मेशन, तो जनरेट OTP। ये OTP कहाँ पे आएगा, आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी जहाँ पे आपका रजिस्टर हुआ होगा वहाँ पे आप लोगों को OTP आ जाएगा। तो यहाँ पे आपका रजिस्टर मोबाइल या फिर ईमेल आईडी पे OTP आ जाएगा। अगर आप इसको क्लिक करोगे, सबमिट कर दोगे, फिर ये आपका सक्सेसफुली प्लेस्ड हो गया। इसका मतलब आपको मार्जिन रिलीज हो जाएगा। 1 या 2 दिन के अंदर आपके ट्रेडिंग अकाउंट में रिफ्लेक्ट होने लगेगा। आपका होल्डिंग्स के अंदर यहाँ पे जो दिख रहा होगा, यहाँ से मेरा रिलायंस और PVR चला जाएगा, ये बस बैक ऑफिस में दिख रहा होगा और वहाँ पे प्लेस दिख रहा होगा। और सेम तरीके से आप अनप्लेस्ड भी कर सकते हो इसको, जब भी आपको बेचना हो आप अनप्लेस्ड कर सकते हो। कुछ रूल्स मैं आप लोगों को बताऊंगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट ध्यान में रखना हमेशा। और ये सारे लिंक मैं जो आप लोगों को दूंगा उसको पढ़ लेना एक बार। यहाँ पे आपको 50% ये रूल मैंने आपको बता दिया था। और एक इंपॉर्टेंट रूल है, ये भी आप लोगों को जानने के लिए जरूरी है।
Can I invest in stock overnight with collateral money? इसका मतलब आप अगर pledge किए हो अपना स्टॉक्स, उसके अगेंस्ट में आप कैश एंड कैरी में आप होल्ड करके दूसरे स्टॉक नहीं खरीद सकते। अभी हम लोगों ने 7 लाख इन्वेस्ट किया था रिलायंस के अंदर, उसके अंदर से मार्जिन रिलीज हो गया 5 लाख को हमको pledge का मार्जिन मिल गया 5 लाख के आसपास यहाँ पे, करेक्ट। 5 लाख के आसपास अगर मार्जिन मिला, इसके अगेंस्ट में मैं स्टॉक खरीद के होल्ड करके लेके नहीं जा सकता। ये पॉइंट हमेशा ध्यान में रखना। यहाँ पे लिखा है आप स्टॉक कैश एंड कैरी में लेके नहीं जा सकते, लेकिन आप क्या कर सकते हो, इंट्राडे के अंदर स्टॉक कर सकते हो, overnight position future buy sell कर सकते हो। आप overnight position future buy sell करके लेके जा सकते हो, वहां पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। एंड ऑप्शन सेल करके लेके जा सकते हो, बाय करके नहीं। ये पॉइंट आप लोग ध्यान में रखना है। कोलेटरल मनी के साथ आप लोग क्या कर सकते हो। हाँ, और कुछ अगर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, अगर आप लोगों को कुछ, जितने लोग देख रहे हैं वीडियो, अगर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट अगर मैं मिस कर गया हूँ तो कमेंट बॉक्स में लिख लीजिए, सो that जो लोग देख रहे होंगे कुछ पॉइंट अगर मिस हुआ है तो उन लोग डेफिनेटली जाके उनको हेल्पफुल होगा। मुझे जितना पता था और मैं जितना यूज करता हूँ प्लेजिंग सिस्टम के ऊपर, मैंने आप लोगों को बता दिया। बहुत ही अच्छा फीचर्स है। आने वाले टाइम में मैं आपको, जैसे मैंने प्रॉमिस किया है 10,000 प्लस लाइक आएगा तो मैं फिर आप लोगों को कवर्ड कॉल करके बताऊंगा। इसी के लिए मैंने राउंड लेवल पे खरीदा है। और टोटल अगर हम लोग का होल्डिंग देखेंगे, यहाँ पे मैंने जानबूझ के 250 का लॉट साइज है, इसके लिए मैंने 500 लिया है। सो जो हम लोग कवर्ड कॉल करेंगे, हम लोग दो दो लॉट के हिसाब से करूंगा, तो मैं आप लोगों को उसका टाइम लगेगा, एक मंथ लग सकता है क्योंकि टोटल वीडियो बनने में, लेकिन आप लोगों को लर्निंग के लिए मैं ये वीडियो बनाऊंगा सो that आप लोग जान पाओ किस तरीके से, अगर आपको कुछ नहीं पता ट्रेडिंग के ऊपर, आप बस होल्डिंग करके रखे हुए हैं स्टॉक इन्वेस्टिंग के लिए, प्राइस एप्रिसिएशन आपको मिलता रहेगा। प्लस यहाँ से भी आप एक रेंटल इनकम की तरह भी कमा सकते हो, उसके अंदर भी स्टॉप लॉस हिट हो सकते हैं। बहुत सारे पॉइंट मैं वो वीडियो के अंदर बताऊंगा। I hope ये सारे पॉइंट आप लोगों को पता चल चुका होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर करो फ्रेंड्स। अभी के लिए इतना ही, thank you.